नमस्कार, हम लोग अभी बात कर रहे हैं Indian history class 12 के पार्ट टू के बारे में। And the chapter is peasant zamindar and the state. और आज का हमारा टॉपिक है पीजेंट्स एंड their lands, यानी कि किसान और उसके खेत। इंडियन पर्शियन सोर्सेज के according to the Indian Persian sources, Mughal period में किसानों को या तो रैयत, either they were known as the raiyat, मुजर्रियन या रियाया, ये, ये तीन शब्द उनके लिए फेमस थे। In addition also encounter the term किसान और आसामी, यानी कितने शब्द हो गए? रियाया, रियाया, रैयत, मुजर्रियन, किसान या आसामी। According to the seventeenth century के जो सोर्सेस हैं उनके अनुसार there were two type of peasants, किसानों के दो प्रकार थे। एक खुदकाश्त, एक को खुदकाश्त कहा जाता था और दूसरे को पाही काश्त। One was known as the khudkasht and second was the pahi kasht. जो खुदकाश्त होते थे, were khudkasht were residents of the village, यानी गांव के ही खेतिहर लोग होते थे। In which they, they held their land, यानी कि जिस गांव के वो खेतिहर होते थे उसी गांव में अपनी खेती करते थे, यानी कि वो खेतिहर जो अपने ही गांव में एग्रीकल्चर का काम करते थे, खेती करते थे। और जहां तक पाही काश्त हैं वो क्या थे? वो नॉन रेजिडेंट कल्टीवेटर थे, जो कि दूसरे के गांव में जाकर के काम करते थे या दूसरे के गांव के जो लोग थे आकर के इस गांव में खेती का काम करते थे, यानी कि अपने गांव से बाहर जाकर के खेती करने वाले को पाही काश्त कहा जाता था। अब लोग पाही काश्त क्यों होते थे? देर वर टू रीजन। एक हो सकता है, एक था आउट ऑफ चॉइस, अपनी इच्छा से, एक था आउट ऑफ कंपल्सन। लोग पाही काश्त यानी कि अदर विलेज में जाकर के, अ, खेती करने का पीछे दो कारण थे। एक आउट ऑफ चॉइस यानी कि अपनी इच्छा से, दूसरा आउट ऑफ कंपल्सन यानी कि मजबूरी में। अब जहां तक कि आउट ऑफ चॉइस था, अपनी इच्छा से था, वो इसलिए होता था कि किसी किसी गांव में जो रेवेन्यू असेसमेंट होता था वो थोड़ा नीचे रहता था, यानी कम रेवेन्यू लगता था, और दूसरा वहाँ पर, अ, फैसिलिटी, अ, या तो फैसिलिटी ज़्यादा होती थी, जैसे कि पानी की सुविधा या छायादार वृक्षों की सुविधा, यानी कि सुविधा के हिसाब से कुछ किसान जाकर के दूसरे गांव में खेती करना पसंद करते थे। या तो आउट ऑफ कंपल्सन, जैसे for example forced by economic distress after a famine, अगर कोई जैसे कि फेमिन वगैरह आया है तो इकोनॉमिक प्रॉब्लम होने के कारण, उस इकोनॉमिक प्रॉब्लम होने के कारण लोग जाकर के दूसरे गांव में खेती बाड़ी का काम करते थे।
अब हम आते हैं economic condition of the farmers, यानी कि वो आर्थिक रूप से कैसे थे। नॉर्थ इंडिया में peasants possess more than a, मतलब कभी भी वो शायद ही possess more than one pair of bullocks and two plough, शायद ही उनके पास कभी भी एक जोड़ी बैल और दो हल से ज़्यादा की खेती होती थी। जैसे फॉर एग्जाम्पल गुजरात में if they had six acre land they considered affluent agriculture, affluent farmer. अगर गुजरात में किसी के पास छह एकड़ जमीन होती थी तो वो ठीक ठाक किसान कहे जाते थे, जबकि बंगाल में अगर औसत जो है पाँच एकड़ था, तो अगर किसी के पास दस एकड़ की जमीन या जोत होती थी, दे वो they were called rich Asami, वो बड़े किसान कहे जाते थे। अब तीसरी बात, यानी कि एक तो हो गया कि उनके पास होल्डिंग कितनी, तो ये पाँच से दस एकड़ के बीच में होल्डिंग जो है एक अच्छी होल्डिंग मानी जाती थी। अब हम आते हैं cultivation was based on the principle of individual ownership. अब तक यह स्थापित हो चुका था कि जो जमीन होती थी वो किसान की अपनी जमीन होती थी, यानी कि किसान जो जमीन थी वो किसान के नाम की होती थी, उसको उस पर किसान का अपना निशान लगा होता था कि ये यहाँ से लेकर के यहाँ तक की आपकी ज़मीन है, उस पर कोई पत्थर वगैरह का आज भी है जो मेड़बंदी होती थी, तो यानी कि कोई ज़मीन किसान की है और वो उस पर उसी व्यक्ति का होल्डिंग का अधिकार राइट होती थी और वो अपने एग्रीकल्चर लैंड को वो बेच सकता था, जैसे कि अपनी तमाम प्रॉपर्टी, अपनी पर्सनल प्रॉपर्टी जैसे अन्य तमाम सामग्री को बेच सकता था, वैसे ही वो अपनी लैंड का भी मार्केट में बेच सकता था। अब हम बात करेंगे article irrigation and technology. Mughal period आते तक जो एग्रीकल्चर लैंड थी वो लगातार तेजी के साथ बढ़ने लगी, यानी कि हर साल पहले से ज़्यादा ज़मीन को एग्रीकल्चर ज़मीन बना दिया जाता था। There were for this purpose accountant उसके लिए accounted for constant expansion of agriculture. There were three factors that accounted for accounted for the constant expansion of agriculture. पहला क्या था? एबंडेंस ऑफ लैंड, यानी कि जमीन की जमीन खूब थी। अभी देखिए पॉपुलेशन हमारे यहाँ जो आ, जो जो नॉर्थ इंडिया में जो ज़मीन थी वो काफ़ी मात्रा में थी, प्लेन ज़मीन थी, यानी कि बहुत ज़मीन खाली थी जो कि लैंड जो कि एग्रीकल्चर लायक थी। तो एबंडेंस ऑफ लैंड, खेती लायक ज़मीन बहुत ज़्यादा थी। अवेलेबल ऑफ लेबर, पॉपुलेशन हमारे यहाँ बहुत ज़्यादा था तो इसलिए लेबर की कमी नहीं थी। And the mobility of peasant, एक और कल्चर थी कि लोग एक गांव से दूसरे गांव में तुरंत खेती करने के लिए चले जाते थे।
In on the basis of these three reasons जो एक्सपेंशन है एग्रीकल्चर का वो बड़ी तेजी के साथ हो रहा था। तो पहली चीज तो हो गई कि एग्रीकल्चर जो लैंड का एक्सपेंशन क्यों हो रहा था, वो abundance of land, abundance of labour and the mobility of peasant. अब दूसरी चीज आती है जो कि हम बात करेंगे उसके प्रेसिपिटेशन के बारे में और irrigation के बारे में, यानी कि बरसात यानी कि पानी के जो पानी था हमारे यहाँ पर्याप्त मात्रा में होता था और irrigation सिस्टम की शुरुआत भी हो गई थी। Since the primary purpose of agriculture is to feed basic people, जो हमारे यहाँ खेती थी लोगों को पेट भरने के लिए होती थी। जैसे कि जो हमारी बेसिक स्टेपल्स थे जैसे राइस था, वीट था, मिलेट था, ये चीज़ें होती थी। जहाँ खूब बरसात होती थी, मोर देन फोर्टी इंचेस बारिश होती थी, वहाँ पर हम जैसे कि चावल लगाते थे। इसके बाद जहाँ थोड़ा कम होती थी वहाँ पर हीट, और जहाँ उससे भी कम होती थी वो millet. Monsoons remained the backbone of Indian agriculture as they are even today, but there were crops which required additional water. आज की ही तरह उस समय भी जो बारिश का पानी था, जो मानसूनी पानी था, वो हमारी खेती के लिए बहुत कुछ था, उसी के आधार पर खेती होती थी। लेकिन बहुत सारी ऐसी फसलें भी थी जो कि एडिशनल पानी की जिनको जरूरत होती थी आर्ट, और उसी के लिए artificial system of irrigation had to be devised for this. और इसी जो पानी की जो एक्स्ट्रा जरूरत पड़ती थी उसके लिए irrigation की व्यवस्था थी। अब जैसा कि मैंने पहले पिछले अभी तक बात की थी कि चूंकि जो एग्रीकल्चर रेवेन्यू था यह मुगल पीरियड या मुगल एम्पायर के मेन सोर्स था इनकम का, यानी कि एग्रीकल्चर ज़्यादा तो जो मुगल एम्पायर था वो मजबूत होता। तो मुगल एम्पायर इसीलिए खेती को बढ़ाने के लिए जिससे उनको रेवेन्यू बढ़े, वह irrigation या इन चीज़ों में वो सहयोग देता था। Irrigation project received state support as well. इसीलिए जो state था, जो मुगल मुगल किंगडम था, वो खेती के लिए irrigation में सपोर्ट करता था। जैसे कि in northern India the state undertook digging a new canal, नई नहरें बनाई गई, and also required old ones like the Shahjahan शाह नहर, जैसे पंजाब में शाह जहां के समय पर, शाह जहां रेन के टाइम में शाह नहर बनाई गई, यानी कि नई नहरें भी बनी और पुरानी नहर का जीर्णोद्धार कराया गया। Though agriculture was labour intensive, यानी कि दो जो खेती थी उसमें लेबर का ज़्यादा यूज होता था और हमारे यहाँ पर्याप्त लेबर भी था। Peasants did use technology, लेकिन इसके बावजूद लोगों ने उस समय Technology का यूज होने लगा था। जैसे कि एक एग्जाम्पल है वुडन प्लाउ, लकड़ी का लकड़ी के हल का यूज होता था, लेकिन उसका जो जो टिप होता था, जो नीचे बना जाता था, उस पर टिप और कल्टर यानी कि जो फाल उसमें लगा जाता था वो लोहे का लगा देते थे। It therefore did not make deep furrows. अगर केवल लोहे का लगाते तो बहुत गड्ढा बनाता, लेकिन लकड़ी में लोहे का टिप लगाते थे, जिससे जो जुताई होती थी वो बड़ी गहरी नहीं होती थी, और उसके कारण अब बहुत नीचे तक अगर जुताई नहीं होगी तो यानी कि मिट्टी का ऊपर तो भुरभुरा बना देता था, लेकिन नीचे तक जुताई नहीं होती थी, जिससे कि जो मॉइस्चर है preserve the moisture better during the intensely hot month, जिससे कि गर्मी के महीने में मॉइस्चर रुका रहता था। इसी प्रकार जैसे एक ड्रिल होता था, pulled by the pair of giant oxen was used to plant seed, यानी कि सीडिंग के लिए ड्रिल का यूज करते थे जो कि बैलों से चलता था। But broadcasting of seed was the most, हालांकि जो बुआई होती थी वो बीजों को छींट करके होती थी। Hoeing and weeding were done simultaneously using a narrow iron blade with a wooden handle. Wooden handle लगा करके, यानी कि जो ये आ, आ, हो ये निराई और जो निराई होती थी या जो उसको कहते हैं आप होविंग को कहते हैं, जो गुड़ाई होती थी, यानी निराई और गुड़ाई का काम एक आयरन ब्लेड का लगा हुआ हैंडल लगा होता है लकड़ी का, उससे होता था। यानी कि एक तरफ जहां पर नहर का यूज होता था irrigation के लिए, और वहीं पर दूसरी तरफ बैलों का यूज होता था और छोटे-छोटे टूल्स बना करके जो टूल का भी यूज करते थे खेती के लिए। जब हम irrigation की बात करते हैं तो इसी में एक खंड है, बाबरनामा में कुछ लिखा हुआ irrigation के बारे में। This is an excerpt from the Baburnama. Baburnama का एक अंश मैं बताने जा रहा हूं। Describe the irrigation device the emperor observed in northern India, जो उसने नॉर्दर्न इंडिया में देखा था।
According to the Babur, Hindustan country is situated on level land. समतल भूमि पर एक बहुत ही प्लेन एरिया है जो हिंदुस्तान है। Many though its town and cultivated lands are, यहाँ पर बहुत ही जमीन जो है वो कल्टिवेटेड है। It nowhere has running water. According to the Baburnama, according to Babur, nowhere has running water, कहीं पर उसने बहते हुए पानी को नहीं देखा। हमें लगता है कि नहर के बारे में। Water is not at all the necessity in cultivating and crops and orchard. न तो खेती के लिए न ही फसलों के लिए पानी की जरूरत है। यानी कि बाबर यहाँ पर लिखने जा रहा है कि यहाँ पर पानी की कोई ऐसी नहीं लगती कि पानी की व्यवस्था की जाए, कहीं पर उसने पानी को, पानी के बहते हुए पानी को नहीं देखा। यानी जहाँ खेती है वहाँ पर जरूरी नहीं कि वहाँ पर वह वहाँ पर पानी की धारा बह रही हो, क्योंकि यहाँ पर बरसात इतनी पर्याप्त होती है कि पानी की जरूरत ही नहीं होती है। Water is not at all necessary in cultivating crop and orchard, पानी की कोई जरूरत नहीं है। वाई? क्योंकि बरसात ही होती है इतनी ज़्यादा। Autumn crops grow up the grow up by the downpour of the rain themselves. बारिश के पानी से ही आटम में जो बारिश का पानी है आटम की जो क्रॉप है उससे हो जाती थी, हो जाती है। And strange it is that spring crops grow even when no rainfall. यहाँ तक कि जो स्प्रिंग में है उस समय भी कोई रेनफॉल नहीं होती, फिर भी फसल हो जाती है। हाँ, कुछ जरूरत पड़ती है, अगर एडिशनल वाटर की जरूरत होती है टू यंग ट्रीज, शुरुआत में यानी कि जो नए नए पौधे हुए हैं, water is made to flow by means of bullock and wheels, यानी कि बकेट एंड व्हील्स। यानी कि अगर शुरुआत में थोड़ी बहुत पानी की जरूरत होती है तो बाल्टियों से या, या जो है रहट के द्वारा, जो व्हील के माध्यम से, यानी कि एक व्हील लगाते हैं और उसमें बाल्टी लगाते हैं और उससे बैल से चलाते हैं, उसको व्हील कहते हैं। और ये जो है जैसे कि लाहौर में दिखाया गया है और इधर आकर के जैसे कि बयाना में दिखाया गया है कि किस तरीके से यहाँ पर व्हील और बैल का प्रयोग करके, करके गड्ढे से पानी निकाला जाता है irrigation के लिए। और अब हम इस बात को यहीं पर ख़त्म कर देंगे। नेक्स्ट टॉपिक है हमारा दी अबंडेंस ऑफ क्रॉप्स। तो क्रॉप्स के बारे में बात करेंगे, इसके बाद शुरू हो जाएगी विलेज कम्युनिटी। तो हम अपनी बातें खत्म करते हैं। नमस्कार।